कोरोना का बढ़ता संक्रमन कम करने के लिए देश भर में लॉकडाउन किया गया है राज़ानी जैपुर में भी लॉकडाउन के चलते सक्ती बढ़ती जा रही है दो दिन से बहारी राज्यों के प्रवासी अपने घरों के और पैदल जा रहे थे जिनने भी केंदर सरकार के निर्देशों पर रोक दिया गया है वही लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए प्रशासन ने डोर टू दोर जरूरी सामान उपलत करवाने के निर्देश दिया है उसका असर भी देखा जा सकता है अलांकि पिछले दो दिनों में जो बहारी लोग परवास के दोरान शड़कों पर नजर आये थे और उसके बाद केंदर सरकार के सक्त निर्देशों के बाद में आज इसी किसी भी तरह का इनकी जो लोग है वो बहां नहीं निकल रहे सकती नजर आ रही है और उसी के तैट को रोकने की कोशिश की जा रही है ताकि देश और राजस्तान में कोरोना प्रविजय हासिल हो सके और इसी के साथ साथ और बताना चाहूंगा कि जिस तरह से कोरोना का संक्रमन लगातरा बढ़ता जा रहा है इसलिए जैपुर शहर के बात करें तो जैपुर सायर के चाड़ दिवारी चेतर में करिफू लगा दिया गया ताकि कोरोना के जो संक्रमन को रोका जा सेके वहीं डोर टू-डोर घरेलू शामान और जावसे क्वस्त्व हैं वह उपलब्द करवाने की परसासन की और से कोशिश की जा रही है ताकि आ